गुड मॉर्निंग एवरीवन, मैं पल्लवी एक बार फिर से आप सारे लोगों का स्वागत करती हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल Aspirants Live में। तो आज हम देखने वाले हैं आज के कुछ Current Affairs जो कि आपका daily current affairs में आता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के पहले क्वेश्चन से। देखते हैं हमारा जो ये पहला सवाल है वह क्या कह रहा है, ठीक है। तो आर्थिक मामलों की कैबिनेट समिति सीसीईए की प्राथमिक भूमिका क्या है, ठीक है। ऑप्शन है आपका भारत के विदेशी संबंधों की देखरेख करना, आर्थिक नीतियों और परियो-, परियोजनाओं को मंजूरी देना, रक्षा रणनीतियों और संचालन का प्रबंधन करना, या फिर भारत में शिक्षा प्रणाली को विनियमित करना, ठीक है, विनियमित करना, ठीक है। तो आपका इसका राइट आंसर क्या हो गया, ऑप्शन बी जो है आपका इसका राइट आंसर हो गया। चलिए अब इसके कुछ एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। हमारे टेलीग्राम चैनल को आप लोग ज्वाइन कर लीजिएगा, वहां पे आपको इसका पीडीएफ जो है वह मिल जाएगा, ठीक है। चलिए, आर्थिक मामलों की कैबिनेट समिति देश की आर्थिक नीतियों से संबंधित महत्वपूर्ण निर्णय लेने के लिए जिम्मेदार है, जिसमें महत्वपूर्ण आर्थिक परियोजनाओं, वित्तीय प्रस्तावों और देश की अर्थव्यवस्थाओं को प्रभावित करने वाली नीतियों की मंजूरी शामिल है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। ओलंपिक में भारत के लिए सबसे कम उम्र का पदक विजेता कौन है? पीवी सिंधु, नीरज चोपड़ा, अमन सहरावत या फिर सुशील कुमार। तो कौन है भाई? अमन सहरावत, यानी ऑप्शन सी आपका क्या हो गया, इसका राइट आंसर हो गया। अब 9 अगस्त 2024 को जो है पेरिस ओलंपिक में पुरुषों की सत्तावन किलोग्राम फ्री स्टाइल स्पर्धा में कांस्य पदक जीतकर अमन सहरावत ओलंपिक में भारत के लिए सबसे कम उम्र के पदक विजेता बन गए। उन्होंने पिछले वर्ष को पीछे छोड़ते हुए 21 साल और 24 दिन की उम्र में यह उपलब्धि हासिल की। यह रिकॉर्ड पीवी सिंधु के नाम है, जिन्होंने 22 साल की उम्र में मेडल जीता था। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन है कि संसदीय सत्रों के संदर्भ में अनिश्चित काल शब्द का क्या अर्थ है, ठीक है। बहाली के लिए भविष्य की तारीख निर्धारित किए बिना अगले सत्र के लिए एक निश्चित तारीख के साथ सभी लंबित बिलों को पारित करने के बाद सत्र अंतिम मतदान के साथ समाप्त होने के बाद। आपका जिसका राइट आंसर है वो ऑप्शन ए है, मतलब बहाली के लिए भविष्य की तारीख जो है वह निर्धारित किए बिना। अगला देखते हैं, आगे है कि साइन डाई एक लैटिन शब्द है जिसका अर्थ है आपका बिना एक दिन के संसदीय सत्रों के संदर्भ में या अगली बैठक के लिए कोई विशिष्ट तारीख बताए बिना एक सत्र, सत्र के स्थगन को संदर्भित करता है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। राज्यसभा का सभापति कौन है? ओम बिरला, निर्मला सीतारमन, जगदीप धनखड़ या फिर वेंकैया नायडू। तो राज्यसभा का सभापति की अगर हम बात कर लें तो वो आपके जगदीप धनखड़ हैं। और अगर हम उप सभापति की बात करते हैं तो उप सभापति जो है आपके, उप सभापति वो आपके कौन हो गए? तो हरिवंश नारायण सिंह। कौन हो गए? हरिवंश नारायण सिंह, ये आपके क्या हो गए? उपसभापति हो गए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 9 अगस्त से 15 अगस्त तक चलने वाले हर घर तिरंगा अभियान का प्राथमिक उद्देश्य क्या है? ठीक है, भारत में पर्यटन को बढ़ावा देना, नागरिकों में देशभक्ति को मजबूत करना, भारतीय त्योहारों को मनाने के लिए या फिर राष्ट्रव्यापी सांस्कृतिक प्रतियोगिता आयोजित करना। तो आपका इसका राइट आंसर क्या हो गया? ऑप्शन बी, नागरिकों में देशभक्ति को मजबूत करना। ऑप्शन बी आपका इसका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पेरिस ओलंपिक 2024 में भारत की पुरुष हॉकी टीम ने कौन सा पदक जीता और स्पेन पर दो एक की जीत में दोनों गोल किसने किए? स्वर्ण पदक मनप्रीत सिंह, रजत पदक पी आर श्रीजेश, कांस्य पदक हरन हरमनप्रीत सिंह या फिर कांस्य पदक अमित रोहिदास। तो आपका इसका राइट आंसर क्या हो गया? कांस्य पदक हरमनप्रीत सिंह, ऑप्शन सी आपका इसका राइट आंसर हो गया। ठीक है, क्या हो गया? ऑप्शन सी जो है आपका इसका राइट आंसर हो गया। देखते हैं, भारत की पुरुष हॉकी टीम ने कप्तान हरमनप्रीत सिंह के दो गोल की मदद से स्पेन पर दो एक की रोमांचक जीत के साथ पेरिस ओलंपिक में कांस्य पदक को जीता। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। आगे है आपका कि केंद्र सरकार ने हाल ही में किन दो राज्यों में नए मोर अभ्यारण्य स्थापित किए हैं? असम और केरल, कर्नाटक और केरल, केरल और तमिलनाडु या फिर उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश। तो आपका इसका राइट आंसर क्या है? कर्नाटक और केरल, यानी ऑप्शन बी आपका इसका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट है कि केंद्रीय पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्री थी मंत्री श्री भूपेंद्र यादव ने हाल ही में कर्नाटक के आदि चुंचू नगरी नगरी और केरल के चुलनुअर को मोर अभ्यारण्य घोषित किया। साथ ही उन्होंने बताया कि राष्ट्रीय पक्षी के संरक्षण के लिए कोई उपाय किया जा रहा रहे हैं और मंत्रालय ने मोर के लिए प्रजनन और संरक्षण केंद्र भी स्थापित किए। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि भारतीय रिजर्व बैंक ने यूपीआई पेमेंट की लिमिट एक लाख से लाख रुपए से बढ़ाकर कितनी कर दी है? तो कितनी कर दी है? तीन लाख, चार लाख, पांच लाख या छह लाख? तो कितनी कर दी है बच्चों? पांच लाख। कितनी कर दी है? पांच लाख, यानी ऑप्शन सी क्या हो गया आपका इसका राइट आंसर हो गया। भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई ने यूपीआई उपभोक्ताओं को बड़ी राहत दी। केंद्रीय बैंक ने यूपीआई के जरिए भुगतान करने की सीमा एक लाख रुपए से बढ़ाकर पांच लाख रुपए कर दी है। हाल ही में हुई मौद्रिक नीति समिति की बैठक में यह फैसला लिया गया है। पहले यूपीआई के लिए भुगतान सीमा सिर्फ एक लाख रुपया था, ठीक है, अब कितना हो गया है? तो पांच लाख हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ओलंपिक खेलों के समापन समारोह में मनु भाकर के साथ दूसरे भारतीय ध्वजवाहक कौन होंगे? ठीक है, नीरज चोपड़ा, विनेश फोगाट, पीआर श्रीजेश या फिर पीवी सिंधु। तो कौन होंगे ये आपके? पीआर श्रीजेश, यानी ऑप्शन सी क्या हो गया आपका, इसका राइट आंसर हो गया। ये जो है आपके मशहूर हॉकी गोलकीपर हैं कौन? पीआर श्रीजेश। ओलंपिक खेलों के समापन समारोह में स्टार निशानेबाज मनु भाकर के साथ भारतीय दल के ध्वजवाहक के रूप में शामिल होंगे। बता दें कि कांस्य पदक मैच में जीत के बाद पीआर श्रीजेश ने संन्यास की घोषणा कर दी थी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में किस सरकार, राज्य सरकार ने उपस्थिति पोर्टल लॉन्च किया है? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, बिहार या फिर छत्तीसगढ़? तो आपका इसका राइट आंसर क्या हो गया? छत्तीसगढ़, यानी ऑप्शन डी आपका इसका राइट आंसर हो गया। क्या हो गया? ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो गया। हाल ही में छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने स्वास्थ्य चिकित्सा, शिक्षा और परिवार कल्याण विभाग के तहत उपस्थिति पोर्टल लॉन्च किया है। इस पहल का उद्देश्य डॉक्टरों और पैरामेडिकल कर्मचारियों सहित सभी स्वास्थ्य विभाग के कर्मचारियों की दैनिक उपस्थिति को सटीक रूप से ट्रैक करना है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन की डिजिटल स्वास्थ्य प्रोत्साहन योजना को कब तक बढ़ा दिया गया है? ठीक है, सितंबर 2023, दिसंबर 2023, मार्च 2024, जून 2024। तो दिसंबर 2023 तक जो है बढ़ा दिया गया। ऑप्शन बी आपका इसका क्या हो गया? राइट आंसर हो गया। राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण ने आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन की डिजिटल स्वास्थ्य प्रोत्साहन योजना को 31 दिसंबर 2023 तक बढ़ा दिया है। ठीक है, यह योजना जो है एबीडीएम के तहत डिजिटलीकरण को प्रोत्साहित करने के लिए अस्पतालों, डायग्नोस्टिक लैब और डिजिटल स्वास्थ्य समाधान प्रदाताओं को प्रोत्साहन प्रदान करती है। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है कि राष्ट्रीय औद्योगिक इंजीनियरिंग संस्थान का नया नाम क्या है? IIM Mumbai, IIM Thane, IIM Pune या फिर आईआईटी, आईआईआईटी थाने। ठीक है, आपका इसका राइट आंसर क्या हो गया? आईआईएम मुंबई, यानी ऑप्शन ए आपका इसका राइट आंसर हो गया। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। संसद के दोनों सदनों द्वारा आईआईएम संशोधन विधेयक 2023 पारित होने के बाद राष्ट्रीय औद्योगिकी इंजीनियरिंग संस्थान एनआईटीआईई का नाम बदलकर भारतीय प्रबंधन संस्थान मुंबई यानी आईआईएम मुंबई कर दिया जाएगा। ठीक है, इससे एनआईटीआईई भारत का 21वां आईआईएम और आईआईएम नागपुर के बाद महाराष्ट्र का दूसरा आईआईएम बन जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत के नियंत्रक एवं महालेखक परीक्षक ने किस योजना में अनियमितताओं को चिन्हित किया है? पीएम किसान, भारत माला कार्यक्रम, सागर माला कार्यक्रम या फिर पीएम दिशा। तो आपका इसका राइट आंसर क्या हो गया? भारत माला कार्यक्रम। ऑप्शन बी आपका क्या हो गया? इसका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट देखते हैं। तो नेक्स्ट है आपका कि भारत के नियंत्रक एवं महालेखक परीक्षक कैग ने केंद्र सरकार द्वारा वित्त पोषित राजमार्ग परियोजनाओं को क्रियान्वित करने वाली एजेंसियों द्वारा परियोजनाओं के आवंटन में अनियमितताएं पाई हैं। ठीक है, एक्सप्रेसवे के हरियाणा हिस्से पर एलिवेटेड कैरिजवे चुनने के नहीं ना ही एनएचएआई के फैसले के ने निर्माण लागत को मूल रूप से स्वीकृत 18.2 करोड़ रुपए प्रति किलोमीटर से बढ़ाकर दो सौ इक्यावन करोड़ रुपए प्रति किलोमीटर कर दिया है। एनएचएआई भारत माला कार्यक्रम के तहत इस एक्सप्रेसवे का निर्माण कर रहा है। ठीक है, वीडियो अगर आप लोगों को अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट जरूर से जरूर करें। और पीडीएफ के लिए हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करें, हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करें। ठीक है, टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करें, वहाँ पे आपको सारा का सारा पीडीएफ जो है वो मिल जाएगा। धन्यवाद।